नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरीचे दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतोपून जानकारी को ले करके जी हां आज का टॉपिक है चाहें कैसा भी जोड़ों का दर्द हो या फिर हड्डियों का दर्द हो रात को ये उपाय कर लिया तो कभ गठिया रोग को आमवात संधिवात इत्यादी नामों से भी जाना जाता है इस रोग में सबसे पहले शरीर में निर्बलता और भारीपन के लक्षन दिखाई देते हैं इस रोग के होने पर हाथ के बीच की उंगलियों में दर्ध होता है अगर इसका इलाज नहीं किया जाए तो हाथ की दूसरी उंगलियों में भी सुजनेवंं दर्ध होने लगता है गठिया रोग होने पर शरीर के हट्डियों में दर्ध होता है जिसके कारण रात को चो पतानी जा रहे हैं आपको उस प्रकृया को नुष्खे को आज्मानी में जरा भी संकोच न करें और शरीर म सोने से पहले इस्तेमाल करना है चाहें कैसा भी जोड़ों का दर्ध हो या फिर हड्ड़ों का दर्ध हो ये उपाई कर लिया तो कभी नहीं होगा आज कल की बदलती जिवन शेली में जाधतर लोगों को जोड़ों के दर्ध की शिकायत है यूं तो जोणों के दर्द की समस्या एक उम्र के बाद ही सामने आती है लेकिन कितना अच्छा हो अगर आप शुरुआत से ही इसके प्रति सचेत रहें गठिया के समस्या हो जाने पर पूरी लाइफ हैस्टाईल अस्त व्यस्त हो जाती है पर आप चाहें तो सहिक खानपान के मदद से इस परेशानी को आने से रोख सकते हैं आपने अपने घर में दादा, दादी, नाना, नानी को जोड़ों के दर्थ से परेशान होते हुए देखा होगा अगर आप चाहते हैं कि ये समस्या आपको न हो तो आज से ही अपने अहार में कुछ एक चीजों का सेवन आवश्य सुरू कर दें अवश्यक समगरी अपनोट कीजिए, पांच सुखे आलू बुखारा, एक सुखी हुई खुबानी, एक सुखी अंजीर इसे इस्तेमाल करना बहद आसान है, दो महिने तक सिर्फ सोने से पहले इनको खाएं और आपका दर्द प्राक्रितिक तरीके से खत्म हो जाएगा सुखे आलू बुखारे में पाये जाने वाले जैविक सक्रिय पदार्थ, रेडियो थेरेपी या अन्य वीकिरण आवरंड से होने वाले अस्तिर शती को रोकने में प्रभावी होते हैं सुखा आलू बुखारा वीकिरण से हड्डियों के रक्षा करता है फाइवर से भरपूर होने के कारण ये कबजे से छुटकारा दिलाता है और पाचन शक्ति को बढ़ाता है सुखी हुई खुबानी ये फल एंटियोक्सिडेंट्स, पोटैशियम, नन हीमो आयरन और डाइटरी फाइवर का बहुत ही अच्छा श्रोथ है खुबानी में पाए जाने वाले एंटियोक्सिडेंट्स हमारे शरीर में रोगप्रति रोधक, शमता, सेल्की वृध्धी और आ क़र्ण की कमी को पूरा करता है, जो कि संसार में सबसे आम पाई जाने वाली समस्या है सूखी अंजीर जिहां इसमें फाइवर होता है का पाचन तंतर को मजबूत करता है और दिल को सेहत मन्ध रखने में मदद करता है फाइवर से कबजी भी ठीक होती है ये फल कई खनीज पदार्थों से भरपूर होता है जैसे कि मैगनेशियम, आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम ये खनीज हड्यों के मजबूते के लिए जरूरी होते हैं साथ ही प्रतिरोधक, शम्ता और चम्री के लिए भी फायदे मंद हो ब्रेश्ट कैंसर भी हो सकता है गठिया, जोणों का दर्द और हड्डियां मजबूत करने का घरेलू उपाय जानिए पीपल और बेलिया के पत्ते एवं छाल को एक साथ पीश कर लेप बना ले इसका लेप अंगलियों एवं घुटनों पर करने से अंगलियों एवं घुट घुटनों की हड्डियां मजबूत होती हैं, घुटनों के दर्द में त्रीफला, पीपल की जड, सोंट, काली मिर्च और पीपल को 10-10 ग्राम के मात्रा में लेकर पीश कर चुट बना ले यह दो चुट की चुट शहद के साथ सुबह शाम लेने से घुटनों का दर्द दू विशेश शग्य भी मानते हैं कि प्याज और लहसुन में कई ऐसे तत्व पाये जाते हैं, जो जोडों के दर्द में फायदेमंद होते हैं, इनके नियमित सेवन से जोडों के दर्द की शिकायत होने का खत्रा काफी कम हो जाता है, बादाम और मुंगफली जिहां, विटामी जोडों के दर्द के लिए बहुत फायदेमंद होता है, खास तोर पर बादाम में पाया जाने वाला उमेगा 3 fatty acid सूजन और गठिया के लक्षनों को कम करने में मददगार होता है, बादाम के अलावा मुंगफली में भी परियाप्त मातरा में उमेगा 3 fatty acid पाया जाता है, प एपल साइडर वीनिगर और ब्रोकली, जिया, एक गलास पानी में एपल साइडर वीनिगर मिला करके पीने से जोडों के दर्द में फायदा मिलता है, इसके अलावा ब्रोकली खाने से भी गठिया में आराम मिलता है, ब्रोकली में कई ऐसे पोशक्ततों पाये जाते हैं, जो पदार्थों का भोजन आवश्य लें जिहां एक वर्ष पुराने चावल, अरंडी का तेल, पुरानी शराब, लहसुन, करेला, परवल, बैंगन, सहजन, लस्सी, गोमुत्र, गर्म पानी, अधरक, करवे एवं भूख बढ़ाने वाले पदार्थ, साबुदाना, तथा बिना चूपडी, रोटी का सेवन करना गठिया में लाफकारी होता है, इसलिए इनका सेवन आवश्य करें, इस रोग में फलों का सेवन और सुबह नंगे पैर घास पर टहलना रोगी के लिए लाफकारी होता है, गठिया रोग में रात को सोते समय, एक गलास दूध में जरासी हल प्रोब्लेम बढ़ गई है तो आप कोई दवा ले लिए लेकिन लॉंग टाइम के लिए यह दवाईयां सबसे अच्छी होती हैं क्योंकि इन से फायदा मिलता है वो फायदा दूसरी चीजों से नहीं हो सकता आपको अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों